YouTube वीडियो के लिए मैंने आवाज तो record कर लिया लेकिन इस आवाज में कुछ मजा सा नहीं आ रहा है नहीं कोई bass है नहीं treble है मिन्स कुछ वैसे feeling नहीं आ रहे है YouTube वीडियो उसके type की अगर आप भी friends यही सोच रहे हैं तो फिर आज की इस वीडियो को बिलकुल लाश्ट तक देखिए इस वीडियो मैंने आपको basic level की audio reading बताई है like आप computer से अपने voice को कैसे clean कर सकते हैं सारे के सारे voice अटा सकते हैं bass और treble add कर सकते हैं और सेम चीज मैंने आपको mobile से भी करके बता है कि आप इस चीज को mobile से कैसे कर सकते हैं okay friends तो बने रही है मेरे साथ आज किस वीडियो में हम सेखेंगे कि अपने voice को edit कैसे किया जाता है so before we begin hi friends मेरा नाम है पंकर सा और आप देख रहे हैं डीजी सा hacks तो चलिए friends अब इस वीडियो को शुरू करते हैं okay friends तो देखेंगे अब हम आगे अपने computer screen पर आपको यहाँ पर अपना chrome browser open कर लेना है ठीक है friends जैसे ही आपका यह chrome browser open हो जाएगा तो इसमें आपको यहाँ पर search करना है order city okay friends order city order city आप जैसे search करिए गूगल पर तो आपको पास यह वाला एक website आएगा order city team.org इस पर आपको फ्रेंट्स डाउन्डूड पर क्लिक करना है और डिरिकले आप इस website पर विजिट करिएगा और विजिट करने के बाद यहाँ आपको विरिफाई कराने के रहेगा आप इस पहले विरिफाई कर लेजिए लिए के फ्रेंट्स के टैप्चा वरिफाई होने के बाद आपको आपको डाउन्डूड पर क्लिक करना है आप अगर विंडूज से लादे तो आप जो भी प्लाटफॉर्म यूज करते हो इसके लिए आ अप रहाम से इसका zip file डाउन्ड लिए आपको फ्रेंट्स यहाँ पर आने के बाद इस विंडूज के लिए zip file तो दिखा रहा है 11.2 MB का आपको इससे डाउलोड कर देना है ठीक है फ्रेंस आप पस इससे डाउनोड करिए इस पर क्लिक करिएगा आपकर डाउनोड बेगिन हो जायगा ती है आप डाउनोड शरूघ वो गया यहां परпис आपका अपको इस तरह से खुल जागा ऐसा इंटरफरेस यहां पर फ्रेंड्स आपको क्या करना है आपके यहां पर रिकोर्ड पर क्लिक करने दिखिए ये वाला जो बटन देख sarcπू हो जाएगे अब आपको friends यहाँ पर सुरू में बस इब दू सेकेंड का gap रखना है ताकि हम noise को capture कर सकें और इसके बाद friends आपको जो जो भी चीज रिकॉर्ड करना है आप रिकॉर्ड अपना start कर लीजे इसके बाद friends आपको जैसे ही recording end होता है तो आपको यहाँ पर stop पर click कर देना है इसके पर आप get noise profile पर click कर देगे आप friends इसमें read कर लिया आपके इतना भी noise है अब आपको फ्रेंड यहाँ पर control A B click करना है ठीक है friends अब आपका सारा का सारा track select हो चुका है आपको effect पर दोबारा जाना है दोबारा से noise reduction और friend okay पर click कर दिया कोई setting को छेड़ना नहीं directly okay यह friends अभी आ यहाँ पर equalization पर click करना है ठीक है friends यहाँ पर जाने के बाद देखिए आप यहाँ पर drop down से base boost को select कर लिजेगा अब friends यहाँ पर ok कर दिजेगा आपका friends इस audio track पर आपका base बढ़ चुका है दुबार से friends equalization पर जाईएगा अब यहाँ पर friends triple boost को select कर दिजेगा फिर फ्रेंड क okay कर दिजेगा again friends आप यहाँ इफेक्ट पर जाना है अब friends इस बार आपको compressor पर click करना है ठीक है friends देखिए और कोई भी setting छेटिंग नहीं है इस लिए आपको friends okay कर देना again friends आप इफेक्ट पर जाईएगा now normalize इस बार friend आपको normalize करना है और okay कर दिलेगा और बस यह बार last friend य आपर manage पर जाना है factory preset vocal one यह friends best रहता है इसलाद आपको जिरूप नहीं पड़े बस फिर आप यहाँ पर okay कर देए अब friends देखिए हम एक बार अपना track सुन लेता है दो second के लिए crap रखने के बाद friends अब आपको यहाँ पर बोलना है जैसे कि देखिए friends मैं जो जो भी बोलते जा रहा हूं सारा का सारा voice यहाँ पर record होते जा रहा है तो अब आपको क्या करना है friends चलिए मैं हम चलिए हम friends देख लेते हैं अब आपको आगे क्या करना है अब अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे थोड़ा सा और बेस को बनाना है तो आप दोबारा से effect पर जा करके यह पर जा करके दोबारा से एक पर और आप इसे base boost कर सकते हैं अब आपका यह voice बिल्कुल ready हो चुछ रहा है चलिए friends यह पर हम इसे दोबारा से सुन लेते हैं दो सकेंड के लिए क्राप रखने के बात friends अब आपको यहाँ पर जो जो भी बोलते जा रहा हूं सारा का सारा voice यह special website पर जाहिए और जाकर तो order city को download करिए अपने PC पे install करियो और friends अपने कोई भी एक दो raw files को read करके देखिए अब तक आप friends उसे practice में करिये ला तब तक आपका perfect नहीं होगा हर किसी के voice के लिए friends अलग-अलग type का setting होता है तो मैंने जो आपको बताए यह approximately और एक एक voice पे का स्क्राम करता है या नहीं क्या friends तो चलिए friends अब हम mobile से क्या सी read करना हो भी देख लेते हैं तो चलिए friends तो अब हम आ गए अपने mobile के screen पर आप चाहे तो अपने mobile के normal recorder से भी अपने sound को record कर सकते हैं या तो फिर आप इस app को download कर लेगा तो यहां पर आपको दिख रहा है एक व बहुत सारे noise को पहले ही reduce कर देता है इसमें already noise reduction की feature inbuilt है friends मैं तो बस आपको यही बोलूगा कि आप regforce 2 इसी application को यूज करिएगा अपने audio को record करने के लिए ताकि काफी अच्छे quality की audio recording ठीक है friend इसके अलावा अब आतीए बाद audio editing की तो इसके लिए हमें यह वाली जो आप है Lexis audio editor इससे आपको download करना होगा play store से यह भी आपको easily available मिल लेगा play store पर बस आप इसे download करने के बाद आप इसे open कर लिजेगा ठीक है friends जैसे यह open हो जाता है तो फिर friends यहाँ आपको open पर click करना है और आपने जहाँ पर भी अपना recorded audio file रखा है उससे आप select कर लिजेगा इसे select कर इसे बाद friends यहाँ open पर click करिएगा यह friends आपका यहाँ पर आपको voice आगया है अब आप friends यहाँ पर जाएगा option पर effects effects के friend आप जाएगा noise reduction यह जागे बस friend आप इसे apply कर जाएगा फोल भी setting आपको open नीचे लिए करनी है इसके बाद friends दोबारा से effect पर जाएगा यहाँ पर जा friends आप उसे normalize कर देगा यह आपका audio friends बिल्कुल तियार हुँ चुका हुआ है आप चाहे तो इस audio को सुन के देख सकते हैं चलिए हम इसे प्लिक एप लेते है हाई friends मेरा नाम पंकसा है और इस audio को मैं अपने mobile से record करके दिखाऊंगा ओके friends तो यह था friends कि हम अपने mobile और अपन desktop से audio को कैसे edit कर सकते हैं उमीद है कि यह video आपको पसंद आई होगी अगर हाँ तो friends इस video को like कर देजेगा और अगर आपको ऐसा लगता है कि इस video की किसी को जरूरत है तो आप please उसे share जरूर कर देजेगा और हाँ friends अगर आपके पास मेरे लिए को suggestion है तो आप उसे नीचे comment box पर लेख सकते हैं इसी के साथ इस video को end करते हैं okay friends see you in the next video thank you